तो है गाइस, मैं हूं sKSama और आज हम सॉल्व करेंगे Codeforces Round 701 Div. 2 का Question B, Replace and Keep Sorted. तो Question का सबसे बड़ा हिंट इसका टाइटल में ही था, ये मैं इस पर बाद में आऊँगा। और, और Question सॉल्व करने से पहले अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और Telegram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, तो Telegram भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो, तो Question तो आप यहाँ से पढ़ लिए होंगे, मैं आपको पूरा पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको समझा दे रहा हूँ कि दिया हुआ क्या है। Question समझने में थोड़ा मुश्किल आएगा आपको, हो सकता है, ठीक है। तो आइए Question को आपके लिए आसान बनाया जाए। तो देखो भाई, Question में दिया हुआ क्या है, पहले Question में दिया हुआ है कि हमारा एक एरे है, हमारे पास एक एरे है, ठीक है, ए, ये एरे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग एरे है, ठीक है, ये हमें पता है कि ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग एरे है। हमें बहुत सारे क्वेरी पूछे गए हैं, ठीक है। क्वेरी में हमें एक एल दिया जाता है, एक आर दिया जाता है। एल आर से क्या करना है, एल आर से हमें इसका सब एरे निकाल लेना है, जिसका पहला पोजीशन जो है एल है, लास्ट पोजीशन आर है, ठीक है। तो ये एरे हमें सब एरे निकाल लेना है, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि इस जो सब एरे है, जो हर क्वेरी का हमें आंसर देना है, हर क्वेरी में सब एरे निकला है, हमें ये आंसर देना है कि इसका, इसका जो सब एरे है इसके टोटल कितने के सिमिलर एरे है, ठीक है, टोटल कितने के सिमिलर एरे है। तो के सिमिलर क्या होता है, के सिमिलर इस Question के हिसाब से के सिमिलर एरे एक ऐसा एरे होता है जिसका देखो जो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होता है, मतलब खाली इंक्रीज होना चाहिए, इक्वल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। मतलब कहने की स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग अगर आपको नहीं पता मैं बता देता हूँ, जैसे वन टू थ्री फोर ये आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, ठीक है, लेकिन वन टू टू थ्री ये आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं है, घट नहीं रहा है, लेकिन ये दोनों इक्वल भी हो गए तो ये दोनों नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आपका ये है, ठीक है। जो ए हमें दिया हुआ है, जो हमें ए इनपुट में दिया हुआ है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, इतना हमें पता है, ठीक है। और क्या है के सिमिलर एरे का जो characteristic, they have same length, ठीक है, जो लेंथ है दोनों सेम होना चाहिए। All the elements are positive integer between one and k, they differ in exactly one position, ठीक है। दोनों का जो, अगर दो, कोई दो एरे के सिमिलर है, मान लो ये दोनों एरे के सिमिलर है, तो इन दोनों का लेंथ सेम होगा, दोनों स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होना चाहिए। आ, दोनों का जि-, जितना भी एलिमेंट है, जितना भी एलिमेंट्स है वो वन और के के बीच में होना चाहिए, दोनों इंक्लूडेड, ठीक है। वन भी हो सकता है, के भी हो सकता है, के, के सिमिलर का खाली यही काम, ठीक है, वन और के का बीच में। और सिर्फ एक ही एलिमेंट अलग रहना चाहिए, सा-, दोनों इक्वल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है, मतलब पूरा का पूरा इक्वल भी नहीं होना चाहिए, खाली एक एलिमेंट जो है वो आपका अलग होना चाहिए, एग्जैक्टली वन, ठीक है, ना कम ना ज़्यादा, समझ गए। तो ये हो गया के सिमिलर एरे। अगर के सिमिलर एरे का एग्जांपल चाहिए तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वन टू थ्री फोर, ठीक है, और ये वन टू थ्री फाइव। तो ये हमारा के सिमिलर एरे हो गया, क्योंकि इसका एक एलिमेंट ही आपका सिर्फ डिफर कर रहा है, ठीक है। अगर ये फोर होता तो ये नहीं होता है, आपको एक को ही डिफर करवाना ही करवाना है, ठीक है, एक को ही डिफर करवाना ही करवाना है। तो Question का जो हिंट था, एक और हिंट यहाँ पे जब ज़्यादा अगर सोच रहे होंगे, दिमाग लगा रहे होंगे कि के।
तो Question का अप्रोच जो मैं अभी बताऊंगा उससे पहले आप एक चीज़ ध्यान में रखना है जो यहाँ पे Question में दिया हुआ है कि ए का सारा एलिमेंट, ए का सारा एलिमेंट के से कम ही है, ठीक है। ए का सारा एलिमेंट के से कम ही है, मतलब जो हमें के वन से के के बीच में सारे एलिमेंट को रखना है ना के सिमिलर एरे के लिए, तो ये ए में ये हमारा जो एरे ए है और इसमें ये ऑलरेडी कंडीशन सेटिस्फाइड है, ये Question में दिया हुआ है, कंस्ट्रेंट देखिएगा वन ए आई के, ठीक है। तो ये कंस्ट्रेंट अगर आप मिस किए तो इसको ध्यान में रखिएगा कि ए का सारा एलिमेंट के से कम ही है या इक्वल है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो ये थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाएंगे, ठीक है, ये जो एग्जैक्टली वन जो वन एलिमेंट ही डिफरेंट होना चाहिए, थोड़ा सा अगर दिमाग लगाएंगे तो अगर कोई मान लो एरे ए है, इसमें मान लेते हैं हमारा एलिमेंट हो गया A B C D A, ठीक है। तो इसका इसका जो के सिमिलर एरे होगा, ठीक है, इसका जो के सिमिलर एरे होगा ये इस एरे का कॉपी ही होगा, बस एक एलिमेंट डिफर कर जाएगा, या तो इस एलिमेंट को डिफर करवाएंगे, ठीक है, या तो पहला को, या तो दूसरा को, या तीसरा को, चौथा को, या पांचवा, ठीक है। अगर बी को करवाए तो बाकी सब सेम रहेंगे, अगर सी को करवाए तो बाकी सब सेम रहेंगे, अगर ए को करवाए तो बाकी सब सेम रहेंगे, समझ रहे हैं ना। ये जो अगर दो दो एरे के सिमिलर है तो ये दोनों कॉपी ही रहेंगे, सिर्फ एक डिफरेंस के साथ। ये Question में दिया हुआ कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। तो हमें पता चल गया कि हमें क्या किस पे काम करना है। और Question का जो सबसे बड़ा हिंट है जो मैंने बात किया था Replace and Keep Sorted, तो इसमें कहने का क्या मतलब है कि हम एक के सिमिलर एरे निकालने के लिए एक एलिमेंट को रिप्लेस करेंगे, ठीक है, चाहे वो पहला एलिमेंट हो, चाहे वो दूसरा एलिमेंट हो, चाहे तीसरा एलिमेंट हो, चौथा एलिमेंट हो, पांचवा एलिमेंट हो, ठीक है, कोई सा भी एलिमेंट है उसको हम रिप्लेस करेंगे और हमें उस एरे को सॉर्टेड रखना है, हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो एक एलिमेंट को रिप्लेस किए तो हमारा वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग रहना चाहिए, तो हमारा एरे सॉर्टेड है इसका मतलब, ठीक है। तो हो गया, लेंथ तो लेंथ तो सेम रहेगा ही और एग्जैक्टली वन एलिमेंट डिफरेंट हो गया, और वन टू के तो वो वाला कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, ठीक है, क्योंकि हम उसको वन से ऐसे के के बीच के एलिमेंट से ही रिप्लेस करेंगे, समझ रहे हो ना। तो यही चीज़ करना है, जो हमारा जो क्वेरी है एल से आर तक वाला क्वेरी है उसका सब एरे हम निकालेंगे और उसका हर एक एलिमेंट को हम रिप्लेस करके देखेंगे कितना नया एरे बन पाएगा, ठीक है। तो यही करना है। हमें आउटपुट क्या देना है, हमें आउटपुट देना है कितना के सिमिलर एरे हो सकता है, ठीक है ना। तो आइए इस एरे पे हम अपना काम करेंगे और इसको सॉल्व करके देखेंगे कि कितना हम बना सकते हैं, ठीक है। हम देखो हम क्या करेंगे, हम सारे एलिमेंट को हम देखो हम ये हमारा ए का सब एरे है, ठीक है, ये हमारा ए का सब एरे है, इसमें हम एग्जैक्टली वन को डिफर कराना है, तो हम हर एक एक एलिमेंट को रिप्लेस करके देखेंगे कि कितना हमारा उससे नया एरे बन रहा है और उसको हम आंसर में प्लस करते जाएंगे, ठीक है। हमें आउटपुट क्या देना है, हमें आउटपुट देना है कि कितना हमारा नया आ, कितना हमारा के सिमिलर एरे बन सकता है, ठीक है। एक को ही डिफर करा सकते हैं तो हम वही एक को रिप्लेस कर करके देखेंगे। तो Question का हिंट वही था कि आप इसको रिप्लेस कराइए, उसको सॉर्टेड रखिए, ठीक है। सबसे पहले हम पहले एलिमेंट को देखेंगे कि इसको रिप्लेस कराने से, इसको रिप्लेस करने से कितना एलिमेंट आपका, कितना आपका नया एरे बन सकता है, ठीक है, जो कि के सिमिलर हो। एक चीज़ ध्यान रखना कि ये इसको रिप्लेस करेंगे तो ये सब सेम सेम रहेंगे, ठीक है। तो फाइव है तो यहाँ फाइव कॉपी हो जाएगा, सिक्स है तो सिक्स कॉपी हो जाएगा, एट है तो एट कॉपी हो जाएगा, नाइन है तो नाइन कॉपी हो जाएगा, ठीक है। एक ही एलिमेंट को भी हम चेंज कर रहे हैं। तो देखो भाई थ्री को हम किससे किससे रिप्लेस कर सकते हैं, वन से के के बीच के कोई भी नंबर से रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इसको हम फाइव से इक्वल या तो बड़ा नहीं कर सकते ना। मान लो इसको रिप्लेस किए, मान लो इसको हम रिप्लेस किए, इसको हम लिख दिए यहाँ पे, ये तो फाइव रहेगा, ठीक है, इसको रिप्लेस करके हम यहाँ लिख दिए फाइव, तो ये आपका स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग तो बंद हो गया। मैंने बोला था कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है तो इक्वल भी नहीं हो सकता है, ठीक है, तो फाइव के इक्वल नहीं कर सकते। अब भैया मान लो अगर आप सिक्स लिख दिए, ठीक है, अगर आप सिक्स लिख दिए तब तो ये ये तो डिक्रीजिंग हो गया, ये डिक्रीजिंग हो गया, तो ये भी नहीं लिख सकते हैं। तो आपका पहला एलिमेंट जो रहेगा, ठीक है, ये ध्यान से सुनना, पहला एलिमेंट जो रहेगा इसका रेंज कहाँ से रहेगा, इसका रेंज रहेगा आपका वन से लेके इसके जो सेकंड एलिमेंट है, जो सेकंड एलिमेंट है वहाँ उससे वन एक माइनस, ठीक है, सेकंड एलिमेंट से एक कम, ठीक है ना। तो ये आपका पहला एलिमेंट से लेकर सेकंड एलिमेंट से एक कम, लेकिन इसमें हम वापस थ्री भी नहीं रख सकते, इसमें हम वापस थ्री भी नहीं रख सकते, क्यों? क्योंकि भाई हम इसको रिप्लेस करना है, तो थ्री को थ्री से रिप्लेस करने का कोई मतलब बनता है नहीं ना बनता है। तो इसीलिए ये हमारा टोटल कितना एलिमेंट हो जाएगा, हमारा टोटल एलिमेंट हो जाएगा, इसको हम मान लेते हैं ए आई प्लस वन, ठीक है, minus two, A I plus one minus two, minus two क्यों क्यों है, देखो ए आई प्लस वन तो ये नंबर हो गया, माइनस टू क्यों क्यों है, क्योंकि ना हम ये नंबर को दोबारा लिख सकते हैं ना हम ये नंबर को दोबारा लिख सकते हैं, ठीक है। तो दो एलिमेंट हमारा खत्म हो गया, तो A I plus one minus two, तो ये चीज़ हम कर रहे हैं, इसको ध्यान में रखना। तो ये पहला एलिमेंट का हमारा कितना हो गया, ए आई प्लस वन का जो है नंबर है, ये जो है ए आई प्लस वन, ठीक है, माइनस टू हो गया, ठीक है। तो पहला एलिमेंट का हमारे पास इतना ऑप्शन हो गया, ठीक है। ये ऑप्शन का मतलब क्या है, इसको हम इतने नंबर से रिप्लेस कर सकते हैं, तो जितने नंबर से हम रिप्लेस कर पाएंगे जितने उतना नया एरे बनेगा, उतना के सिमिलर एरे बनेगा, ठीक है। इसका कहने का क्या मतलब है कि जैसे कि कभी हम यहाँ पे वन लिख दिए, कभी यहाँ पे हम टू लिख दिए, कभी यहाँ पे हम फोर लिख दिए, ठीक है ना। जितना हमारे पास ऑप्शन है उतना हमारा नया एरे बनेगा, ठीक है। तो इसको हम वापस थ्री कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब अब देखो, अब हम थ्री को वैसे ही लिख देंगे, हम फाइव को चेंज कर देंगे, फाइव सिर्फ चेंज होगा तो ये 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 सब कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो ये थ्री सिक्स एट नाइन ये सब कॉपी रहेगा। फाइव को हम कहाँ से कहाँ तक चेंज कर सकते हैं, फाइव को हम थ्री से हमें ग्रेटर रखना है, क्यों? क्योंकि स्ट्रिक्टली इंक्रीज रखना है, तो थ्री से ग्रेटर मतलब फोर से ग्रेटर रखना है, और इसको सिक्स से कम रखना है, ठीक है। तो सिक्स के इक्वल भी नहीं और थ्री के इक्वल भी नहीं, तो हमारा रेंज क्या हो गया, हमारा रेंज हो गया फोर से लेके फाइव के बीच में। फाइव तो ऑलरेडी है, तो हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन हो गया फोर, समझ रहे हो। तो यहाँ पे आपका ये जो कोई बीच वाला एलिमेंट, ठीक है, ये हम फर्स्ट एलिमेंट का थोड़ा अलग था, ध्यान रखना, बीच वाला एलिमेंट का क्या सीन होगा, बीच वाला एलिमेंट का आपका रेंज हो जाएगा ए आई प्लस वन, ठीक है, ए आई प्लस वन ये नंबर हो गया, माइनस ए आई माइनस वन, ठीक है, और माइनस आपका करना है यहाँ पे टू, माइनस टू करना है। क्यों? क्योंकि देखो सिक्स माइनस थ्री कितना होगा, सिक्स माइनस थ्री होगा आपका थ्री, जिसमें आपका क्या क्या आ जाएगा, इसमें आ जाएगा आपका फोर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब देखो सिक्स को हम लिख नहीं सकते हैं, सिक्स को हम लिख नहीं सकते हैं, तो एक माइनस वन हो गया, और फाइव को हम लिख नहीं सकते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये नंबर हमारा इधर वाला रेंज का है, ठीक है, ये वाला नंबर सिक्स इधर का है और ये नंबर ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो जो हम ये की A I plus one minus A I minus one, तो इससे हमें और दो घटाना है, ठीक है, इससे हमें और दो हटाना है, तो इसीलिए हम, हम यहाँ पे माइनस टू किए, तो ये बीच वाला एलिमेंट का हमारा फॉर्मूला आ गया, ठीक है। तो इससे हमारा इतना और नया टाइप का के एरे बन जाएगा, तो आंसर में इसको हम और प्लस कर देंगे, ठीक है, कि पहला एलिमेंट को रिप्लेस करने से कितना हुआ, फिर दूसरा एलिमेंट को रिप्लेस करने से कितना हुआ, ठीक है। फिर सेकंड थर्ड एलिमेंट जितने एलिमेंट के बीच वाले सब एलिमेंट रहेंगे उसमें सब सेम यही फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। एक चीज़ आपको डाउट आ रहा होगा कि हम इसको के के रेंज वाले में क्यों नहीं चेक कर रहे हैं, कि के से कहीं एक्सीड तो नहीं कर जा रहा है। तो भैया देखो क्वेश्चन में मैंने इसीलिए अभी आपको जस्ट बोला था कि ये चीज़ ध्यान में रखना कि सारा का सारा एलिमेंट के से ऑलरेडी कम है, तो हमें के से एक्सीड कर रहा है, इससे हमें टेंशन लेने का ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है, इसका हमें टेंशन लेने का ज़रूरत ही नहीं है, समझ रहे हो। इसका के का जो काम है, के का काम आपका सिर्फ लास्ट में आएगा, मैं आपको बताऊंगा कब काम आएगा, ठीक है। अब देखो ये सारे एलिमेंट तो आप समझ गए, इसका फॉर्मूला समझ गए। लास्ट वाले एलिमेंट में क्या होगा, इसको मैं फिर से लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, क्या क्या था, three five six eight nine, three five six eight nine, ठीक है। तो लास्ट वाला जो एलिमेंट है, ठीक है, लास्ट वाला जो एलिमेंट है, लास्ट वाला एलिमेंट को हमें चेंज करना है, तो बाकी ये सब कॉपी हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका थ्री हो गया, ये आपका फाइव हो गया, ये आपका सिक्स हो गया, ये आपका एट हो गया, ठीक है। नाइन को हम कहाँ से कहाँ तक कर सकते हैं, देखो नाइन को हम नाइन नहीं रख सकते हैं क्योंकि इसे हमें रिप्लेस करना है। ये टेन होगा, इलेवन होगा, ट्वेल्व होगा, थर्टीन होगा, ठीक है। तो ये तो कितना भी हो सकता है, लेकिन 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 नाइन जो है हमारा के से ज़्यादा नहीं हो सकता, के के इक्वल ही हो सकता है। तो इसका हमारा क्या फॉर्मूला हो जाएगा, इसका हमारा फॉर्मूला हो जाएगा, तो आपका इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला हो जाएगा K minus A of R, ठीक है। तो एग्जाम्पल चाहिए तो जैसे ये नाइन है, तो ये नाइन हो गया, के आपका मान लो ट्वेल्व है, ठीक है, तो माइनस कीजिएगा तो कितना आएगा आपका, आपका आएगा आ, तीन आ जाएगा, ठीक है। तो तीन क्या क्या हो गया, टेन हो जाएंगे, इलेवन हो जाएंगे, ट्वेल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तीन आपका ऑप्शन है, ठीक है। तो इतना तीन एरे और बन सकता है। तो यही सारे को ऐड करते आना, ठीक है। तो यही चीज़ करना है, इसी को करते आना है। कैसे करेंगे वो भी मैं बता देता हूँ। एक हम एरे बना लेंगे, ठीक है, एक हम एरे बना लेंगे ए के साइज़ का ही। देखो ये हमारा इनिशियल ए एरे है, ठीक है। एक हम नया एरे बना लेंगे, ये न्यू एरे है, इसमें हम स्टोर करते जाएंगे। पहला एलिमेंट जो है इसको हम कर देंगे, लास्ट एलिमेंट हम कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, ना कुछ होगा नहीं, ठीक है। अब देखो इन सबको हम चेक करते हैं कि कितना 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 हम इसको रिप्लेस कर सकते हैं, समझ रहे हो। तो जो मैंने अभी ये फॉर्मूला बताया था ये I plus one minus A I minus one ये माइनस टू वाला, इससे हम यहाँ पे इन सबको लिखते जाएंगे, लिखते जाएंगे, लिखते जाएंगे, लिखते जाएंगे, लिखते जाएंगे, ठीक है। अब फिर हमें इनपुट पूछे, इनपुट देगा एल और आर, तो वो एल और आर का हम ये ले लेंगे, एल और आर का हम ये सब एरे ले लिए, इसको निकाल लिए, ठीक है। देखो सारा का सारा हमें हमारे पास है कि कितना नया एरे बन सकता है वो है, ये इस एरे में जो रहेगा वो क्या है कि कितना नया एरे हमारा बन सकता है, ठीक है। लेकिन फर्स्ट और लास्ट वाला एलिमेंट जो है ये इस एरे में, इस एरे में देखो एल और आर वाला एलिमेंट जो है, एल और आर वाला एलिमेंट ये हमारा फर्स्ट और लास्ट एलिमेंट है ये सब एरे के लिए, लेकिन इस एरे में ये बीच वाला एलिमेंट कंसिडर हुआ है तो फॉर्मूला इसमें अलग लगा होगा, तो इसको आपको दोबारा कैलकुलेट करना पड़ेगा जो फॉर्मूला मैंने बताया था, ठीक है। तो यही करना है, सबको ऐड कीजिए, उसका आंसर दे दिए, काम हो गया, ठीक है। लेकिन अगर आप ये करोगे कि देखो जो आया उसका बार बार अगर सम निकालते जाओगे, फिर मान लो इसका पूछा तो इसका अगर सम निकालते जाओगे तो इसमें आपका अच्छा आ जाएगा भैया टी एल ई, ठीक है, तो टी एल ई आ जाएगा। अब टी एल ई से कैसे बचे, ठीक है, टी एल ई से बचने के लिए आप बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं। एक जो है वो है कि प्रीफिक्स सम का थोड़ा यूज़ कर ले, एक एल्गोरिदम होता है उसमें हम क्या करेंगे कि देखो हम एक और नया एरे बना देंगे, एक और नया एरे बना दिए, इसे मिटा देता हूँ। इसमें हम क्या रखेंगे कि इसमें हम सबका सम रखेंगे कि यहाँ, यहाँ देखो जो पहला पोजीशन है, ठीक है, ये पोजीशन फर्स्ट है, इसमें क्या रहेगा कि इसका सम कितना होगा, ये थोड़ा इसको देखो यहाँ, यहाँ देखना, ये पोजीशन मान लो फिफ्थ हो गया है, पोजीशन फिफ्थ जो है इसमें क्या स्टोर रहेगा कि वन से लेके फाइव तक का सम कितना है ये स्टोर हो जाएगा, ठीक है। फिर पोजीशन मान लो यहाँ पे टेंथ होगा तो टेंथ रहेगा कि वन से लेके टेन तक का जो सम है वो कितना होगा वो आपका यहाँ पे स्टोर हो जाएगा, ठीक है। फिर तो ये समझ रहे हो ना ये एरे का क्या काम है कि ये आपको स्टोर हर एलिमेंट जो पोजीशन है, जैसे ट्वेल्थ पोजीशन ये स्टोर करके ट्वेल्थ का क्या है, तो मान लो अगर हमें, मान लो अगर हमें फाइव से लेके टेन तक का सम चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे तो यहाँ पे जो टेन है, ये जो टेन है ये तो क्या रखेगा, ये आपका रखेगा वन से लेके टेन तक का सम, लेकिन हमें चाहिए फाइव से लेके टेन तक का सम। तो हम इससे ऐसे कर सकते हैं ना कि वन से टेन तक का सम जो है हमारा माइनस वन से फोर तक का सम हम हटा दिए, ठीक है, वन से टेन तक का सम, वन से फोर तक का सम हम हटा दिए, तो हमारे पास क्या बचेगा, हम माइनस कर देंगे तो हमारे पास बचेगा फाइव से टेन तक का सम, ठीक है, क्योंकि वन से फोर तक का सम हट गया है तो वन से टेन तक का बचेगा, ठीक है। तो एक तरीका ये हो सकता है हटाने का, आप एक, एक से फोर नया एरे बना लो, उसमें स्टोर करके जाओ, तो ये थोड़ा प्रीफिक्स सम का आपका काम टाइप का हो गया है, ठीक है। तो यही Question था, इसका CODE देखना तो CODE का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये रहा इसका CODE, यहाँ देखो क्या किया है हमने, सारा हमने बना लिया, ठीक है, सबको हमने ऐड करते गया जो मैंने फॉर्मूला बताया उससे। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे ये हमारा जो प्रीफिक्स सम वाला है, ये सम जो है ये स्टोर करते जाएगा sum I minus one plus I, ठीक है, आई माइनस वन प्लस आई, तो ऐसे स्टोर करते जाएगा, करते जाएगा, करते जाएगा, तो ये हमारा जो पूरा सम है ये स्टोर करेगा। अब यहाँ पे देखो क्या किया है, एक चीज़ मैं बताना भूल गया, एक केस ये होगा।
When L is double equal to R, ठीक है, मतलब हमारा सिर्फ सिंगल एरे है, हमारा सिर्फ सिंगल एरे है, ठीक है। तो इसमें हम कितने टाइप के एलिमेंट रख सकते हैं, मान लो यहाँ पे फाइव था, ये इसका के सिमिलर कितना एलिमेंट हो सकता है, तो ये हमारा जो ये एरे वन हो गया, ये एरे टू हो गया, तो के सिमिलर क्या क्या हो सकता है, वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, फोर रखो, कुछ भी एलिमेंट रखो, कोई भी एलिमेंट रखो आपका, इसमें आप कोई भी एलिमेंट रखो आपका वो के सिमिलर होना ही होना है। एक एलिमेंट है तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ही काउंट होगा, लेंथ सेम है कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ आप ये जो फाइव है इसी को दोबारा नहीं रख सकते हो, ठीक है, ये जो फाइव है इसी को दोबारा रख नहीं सकते हैं। तो आपका क्या सीन हो जाएगा, यहाँ पे आपका हो जाएगा के माइनस वन, क्यों, क्योंकि वन से लेके हम के के बीच में कोई भी नंबर रख सकते हैं, सिर्फ ये फाइव को नहीं रख सकते, तो माइनस वन करना पड़ेगा। तो टोटल एलिमेंट कितना हो गया, ये वन से के तक के आपका टोटल एलिमेंट हो गया के और माइनस वन आपका ये हमारा हो गया, ठीक है। तो जब L R equal to R होगा तो इस केस में के माइनस वन आपको प्रिंट करना है, ठीक है। तो ये कॉर्नर केस था थोड़ा, तो ये, ये हो गया। और लास्ट में जो फॉर्मूला सब है वही सब है, इसका <laughs> लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो आज की video में इतना ही, ध्यान रख के सेफ रहें, थोड़ा आज गला बैठा हुआ है, हम्म, तो ध्यान रख के सेफ रहें। आज के video में इतना ही। Linkedin का लिंक, Instagram का लिंक, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में, और Geeks For Geeks कोई कोर्स खरीदे तो sKSama GFG कूपन यूज़ करना ना भूलें, तो कोई अप टू नहीं रहता, फ्लैट टेन परसेंट ऑफ हो जाता है, ठीक है। मिलते हैं।
Hold up.